The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग आपकी जो आगामी यूपी ट्रिपल सी पैट की प्रारंभिक परीक्षा है उसके लिए यहाँ पर प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने वाले हैं। और ये जो प्रैक्टिस सेट है आपके अरविंद पब्लिकेशन की बुक से लिया गया है। तो अरविंद पब्लिकेशन का ये टोटल पंद्रह नंबर का प्रैक्टिस सेट है जो कि हम लोग यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। चलिए इसका पहला प्रश्न हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले पोर्शन में हमारा भारतीय इतिहास स्टार्ट होगा, जिसके आपको पूछे जाएंगे टोटल कितने प्रश्न भैया, आपके पांच प्रश्न। तो इसमें एक किताब है जिसका नाम है किताबुल हिंद। किताबुल हिंद के राइटर कौन है? अल बरूनी। आपको बताना है अल बरूनी किसके शासनकाल में भारत में आए थे। इसको ऐसे भी कह सकते हैं ये किसके साथ भारत आए थे। तो अल बरूनी जो थे वो महमूद गजनवी, पहला विकल्प महमूद गजनवी के साथ भारत में आए थे। चलिए अपने दूसरे प्रश्न में पढ़ते हैं। आपको करना क्या है भैया कि इसके सारे प्रश्नों को ध्यान से पढ़ते रहिएगा और जो भी विकल्प आपको सही लगे उसको कमेंट बॉक्स में लिखते चलिए। आगे बढ़ते हैं। 1946 में क्या आया था भैया? कैबिनेट मिशन भारत आया था। आपको बताना है कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था। चारों विकल्पों में कौन सा विकल्प, कौन सा नाम जो है गलत है जो कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे। तो यहाँ पर जो आपका डी वाला विकल्प दिख रहा है विल्सन, विल्सन जो है हेराल्ड विल्सन, ये कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे। बाकी के तीनों नाम जो हैं ये कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। आगे बढ़ते हैं। 20 जून 1756 में ब्लैक होल की घटना हुई थी। ये कहाँ पर हुई थी? बंगाल की घटना हुई थी। आपको बताना ये किसके शासनकाल में ब्लैक होल की घटना हुई थी। तो इसका जो सही विकल्प रहेगा आपका विकल्प बी सिराजुद्दौला यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कब प्रारंभ किया था? तो दांडी मार्च महात्मा गांधी द्वारा कब किया गया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में। तो चौथे प्रश्न में आपका जो सही आंसर होगा वो विकल्प आपका डी वाला 12 मार्च 1930, ये आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए पाँच नंबर पर बढ़ते हैं। एक पुस्तक है जिसका नाम है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ। इस पुस्तक के राइटर कौन है? तो इस पुस्तक के जो राइटर हैं वो महात्मा गांधी हैं। आपका विकल्प डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अपने पांच प्रश्नों पर बढ़ते हैं। भारत में अली बंधुओं शौकत अली और मोहम्मद अली ने किस आंदोलन का नेतृत्व किया था? फटाफट आंसर बताइए, ज़्यादा टाइम नहीं है। जो भी आपको आता है फटाफट, चाहे सही हो चाहे गलत हो, जो भी हो आप कमेंट बॉक्स में लिखते जाइए। और यहाँ पर आपका जो विकल्प बी वाला है खिलाफत आंदोलन, ये विकल्प आपका सही है। आगे बढ़ते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को किसके विरोध में वापस कर दिया था? तो किस घटना के विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपने नाइटहुड की उपाधि को वापस किया था? तो ये 1919 की बात है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में उन्होंने ऐसा किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
वर्ष 1922 में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस क्यों ले लिया था? तो ऐसे सारे प्रश्न आप सभी लोगों को रटे होना चाहिए। यहाँ पर आपका विकल्प बी वाला सही होगा। चौरा चौरी, चौरी चौरा जो कांड हुआ था उसके कारण ये जो असहयोग आंदोलन था ये वापस लिया गया था। ये चौरी चौरा कांड जो हुआ था, ये घटना हुई थी कहाँ पर? गोरखपुर में। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रशासनिक सुधार पर विचार के लिए साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो साइमन कमीशन भारत कब आया, जिसका विरोध लाला लाजपत राय ने किया था, ये बात हो रही है 1928 की। पूना समझौता किससे संबंधित है? तो पूना समझौता जो हुआ था वो अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में हुआ था और ये संबंधित है भारतीय दलित वर्ग से। विकल्प भी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं भूगोल के अपने पांच प्रश्नों पर। यू आकार की घाटियाँ कहाँ पाई जाती हैं? तो जो यू आकार की घाटियाँ होती हैं वो हिमानी, जो हिमालय के क्षेत्र होते हैं, हिमानी क्षेत्र होते हैं, वहाँ पाई जाती हैं। जो बर्फीले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर पाई जाती हैं। हिमालय से इसका कोई मतलब नहीं है, बहुत सारे पर्वत हैं, पहाड़ हैं, वहाँ पर यू आकार की घाटियाँ पाई जाती हैं, क्योंकि वहाँ से नदियाँ बहती हैं तो वो क्या करती हैं, पहाड़ों को काट देती हैं, उसका आकार यू शेप में बन जाता है। आगे बढ़ते हैं। कर्क रेखा निम्न में से भारत के किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो चारों विकल्पों में से कर्क रेखा किससे होकर नहीं जाती है? गलत मत करिएगा, आपका जो आंसर होगा वो मणिपुर आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो भारत के जो उत्तरी मैदान है उसमें भैया पाई जाती है कौन सी मिट्टी? जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, विकल्प सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। बैगुला धारा किस महासागर की शीतल जलधारा है? तो बैगुला जो धारा है वो कहाँ पर पाई जाती है? चौदह नंबर में आपका जो विकल्प सही होगा वो दक्षिणी अटलांटिक महासागर, पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो इन चारों में भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट कौन है? तो वो हमारा है पहला वाला विकल्प इंदिरा पॉइंट, ये आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं इकोनॉमिक्स के अपने पांच प्रश्नों की ओर आगे बढ़ते हैं, जिसमें से हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था के तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत निम्न में से कौन सेवा क्षेत्र में सम्मिलित हैं? तो ये चार आपके दिए गए हैं, ध्यान से इसको पढ़िए और बताइए सेवा क्षेत्र के अंतर्गत कौन-कौन से आते हैं। तो सेवा क्षेत्र के अंतर्गत अंतर्गत जो होता है वो परिवहन और संचार होता है, और क्या होता है भैया, और आपका ये होटल भी होता है। तो पहला और दूसरा आपका सही रहेगा। इस प्रकार यहाँ पर आपका विकल्प सी बिल्कुल सही दिया गया है।
तो अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। अगले प्रश्न में लिखा है कौन सा सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो एक तरफ समितियों के नाम हैं, एक तरफ वो किससे संबंधित हैं उनके नाम दिए गए हैं। तो आपको बताएं इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा जोड़ा गलत है। ये चारों विकल्प आपको पढ़ना है और इसमें कौन सा जोड़ा गलत है ये आपको बताना है। तो सत्रह नंबर के प्रश्न में ये जो डी वाला जरा ध्यान से देखिए, रेखी समिति के बारे में लिखा गया है, निर्यात और आयात का सरलीकरण किया गया है। ये वाला जो जोड़ा है ये गलत है, बाकी के आपके सभी यहाँ पर सही दिए गए हैं। सॉरी, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसे मानव विकास सूचकांक में शामिल किया जाता है? तो मानव विकास सूचकांक में वास्तविक प्रतिव्यक्ति आय, जीवन प्रत्याशा और वयस्क साक्षरता, इन तीनों को शामिल किया जाता है। इस प्रकार यहाँ पर विकल्प डी हमारा बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसे आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है? तो आधुनिक अर्थशास्त्र के जो जनक हैं वो एडम स्मिथ हैं। पहला विकल्प आपका सही है। हिंदू समृद्धि दर का संबंध किस समृद्धि दर से है? तो हिंदू समृद्धि दर का जो संबंध है वो सकल राष्ट्रीय आय से होता है। पहला वाला विकल्प यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं अपने पॉलिटी के पांच प्रश्नों पर, जिसमें से हमारा पहला प्रश्न है, दिसंबर 1946 को संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो 1946 में संविधान की प्रस्तावना का जो प्रस्ताव रखा था वो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रखा गया था। विकल्प भी यहाँ पर आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं। अटॉर्नी जनरल भारत सरकार को कानून कानूनी सलाह प्रदान करता है, ठीक है, जबकि राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो जो अटॉर्नी जनरल होता है वो भारत सरकार को परामर्श देता है, और अगर राज्य सरकार को परामर्श लेने की आवश्यकता पड़ती है तो उसको हम लोग एडवोकेट जनरल के नाम से जानते हैं। विकल्प भी यहाँ पर आपका सही रहेगा। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन हैं? तो बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, पचासों बार ये परीक्षाओं में पूछा गया है। उनका नाम है संवैधानिक सलाहकार किसे कहा जाता है? बी एन राव को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। अनुच्छेद दो सौ आठ सॉरी दो हाँ सॉरी दो सौ आठ आठ के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है, ठीक है। तो जो लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। उसकी जो अध्यक्षता करता है वो लोकसभा अध्यक्ष करता है। विकल्प सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को सर्वप्रथम पंचायती राज का शुभारंभ कहाँ पर किया गया था? तो ऐसे प्रश्न तो आपको रटे होना चाहिए। ये राजस्थान में किया गया था। राजस्थान के किस जिले में? तो राजस्थान के नागौर जिले में। आगे बढ़ते हैं सामान्य विज्ञान के अपने पांच प्रश्नों पर। प्राणी जगत के वर्गीकरण में निम्नलिखित में से कौन सा संघ नहीं है?
इन चारों विकल्पों में कौन सा संघ नहीं है प्राणी जगत में? तो वो आपका है प्रगुही। ये कहाँ पर लिखा गया है? विकल्प सी में है, तो विकल्प सी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। अगर स्वतंत्र रूप से कोई वस्तु गिर रही होती है तो उसकी गति को हम लोग क्या कहते हैं, वो किस प्रकार की गति कहलाती है? तो वो एक समान त्वरित गति कहलाती है। पहला विकल्प आपका यहाँ पर सही है। उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण किसके उदाहरण होते हैं? तो उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण ये दोनों जो है गोलीय दर्पण के उदाहरण होते हैं। दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? देखिए कितना आसान सा प्रश्न आ चुका है आपकी परीक्षा में। तो दाब का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है विकल्प सी, पास्कल। ठीक है, निम्न में से क्या जो चार विकल्प आपके दिए गए हैं इनमें सबसे अधिक संपीड्य कौन सा है? तो जो सबसे अधिक संपीड्य है वो है क्या है भैया आपका गैस। आपका कौन सा विकल्प? विकल्प सी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। ये जो आप गणित के प्रश्न देख रहे हैं, आपको पता है एक प्रैक्टिस सेट में पाँच प्रश्न दिए रहते हैं, दूसरे प्रैक्टिस सेट में पाँच प्रश्न, इस प्रकार कुल मिला के जब दस प्रश्न हो जाते हैं तो इसका हम लोग गणित की अलग से वीडियो बनाते हैं। तो गणित की आपके ग्राफ के जो दस प्रश्न होते हैं उसकी अलग से वीडियो बनती है, तालिका के दस प्रश्न होते हैं उनकी अलग से वीडियो बनती है, और जो रीजनिंग के दस प्रश्न होंगे दो प्रैक्टिस सेट में दस प्रश्न मिला के हो जाएंगे तो उसकी रीजनिंग की अलग से वीडियो बनती है। तो इस प्रकार अंक गणित और रीजनिंग, ग्राफ और तालिका इन सी अलग-अलग वीडियो बनती है, तो वहाँ पर इन सारे प्रश्नों को डिटेल में देख लीजिएगा, कोई यहाँ पर दिक्कत होने वाली नहीं है। हिंदी के अपने अगर पांच प्रश्नों को हम लोग देखेंगे तो पहला प्रश्न है लाला का अन्य लिंग रूप है, तो लाला का स्त्रीलिंग बताना है कुल मिला के। मत देखिए गलत मत करिएगा भैया। लाला का, लाला को क्या कहते हैं? लाला की पत्नी को ललाइन कहते हैं। ठीक है, आम बोलचाल भाषा, आम बोलचाल की भाषा में हम लोग यही कहते हैं, तो विकल्प बी यहाँ पर सही रहेगा। विलोम शब्द का युग्म नहीं है, इनमें से चार विकल्पों में से कौन सा विलोम शब्द का युग्म नहीं है? तो ये आपका बी सी डी ये तीनों तो सही हैं, लेकिन गलत कौन सा है? गलत आपका ए वाला है, तो ए वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। लघुर्मी में कौन सी संधि होती है? संधि तो आप सभी लोगों ने पढ़ा ही होगा, तो बताइए लघुर्मी में कौन सी संधि होती है? तो लघुर्मी में भैया आपका कौन सी संधि है? आपका स्वर संधि है, पहला वाला विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही है। उनतालीस नंबर पर चलते हैं। श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द के जोड़े को पहचानिए। भिन्नात्मक जो भिन्न अर्थ देते हैं ऐसे जोड़े कौन से हैं, उनतालीस नंबर में आपको बताना है। तो ये अपेक्षा और उपेक्षा, यहाँ पर ये वाला विकल्प हमारा बिल्कुल सही रहेगा। आगे एक वाक्य दिया गया है, इसमें कहाँ पर गलती है ये आपको बताना है। मुख्य अतिथि आए और एक फूलों की माला पहनाकर उनका स्वागत किया गया, तो कहाँ पर गलती है?
चालीस नंबर में देखिए जो एक लिखा है ना भैया, ये जो एक लिख दिया गया है फूलों, ये थोड़ा सा यहाँ पर गलत है, तो आपका बी वाला पोर्शन यहाँ पर आपका सही रहेगा, यानी बी वाला पोर्शन गलत है, जो गलत है वही यहाँ पर हमारा सही है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। सामान्य अंग्रेजी के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर सॉल्व नहीं करेंगे, आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, पीडीएफ से यहाँ कर, पीडीएफ पढ़कर आप आराम से इन प्रश्नों को सॉल्व करिएगा। देखिए यहाँ पर रीजनिंग हमें मिल चुका है, रीजनिंग के पाँच प्रश्न इस प्रैक्टिस सेट में हैं, अगले प्रैक्टिस सेट में पाँच प्रश्न होते हैं, कुल मिला के जब दस प्रश्न हो जाते हैं तो हम इसकी एक अलग से वीडियो बनाते हैं। तो मैथ की रीजनिंग की आप वीडियो देखते रहिए, उसमें इन सारे प्रश्नों को डिटेल में आपको सॉल्व किया जाएगा। आगे आ चुका है आपका करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के हम लोग दस प्रश्न फटाफट देखते हैं। पहले प्रश्न में है, भारत और किस देश के मध्य रेंज की सतह से हवा में, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल जिसका नाम है M R S A M रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो ऐसा सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल का जो परीक्षण भारत ने किस देश के साथ किया है? तो यहाँ पर जो सबसे प्यारा देश है उसी वही हमारा आंसर होगा इजराइल। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक भैया, आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने किस शहर में असम राइफल्स पब्लिक स्कूल का खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में शुभारंभ किया है? तो खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल कहाँ पर बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है आपके शिलोंग में। पहला वाला विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। जर्मन वॉच के ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स, ये इंडेक्स आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, इसका नाम है ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स। इसमें भारत का कौन सा स्थान है? तो ये 2021 की बात हो रही है। तो इसमें जो भारत का स्थान है वो सातवें नंबर पे है, विकल्प भी यहाँ पर हमारा सही है। किस देश ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया है? तो ये किसने बदलाव किया है? ये बदलाव किया है ऑस्ट्रेलिया ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 दिसंबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात के किस शहर में एम्स की आधारशिला रखी? तो एम्स गुजरात के किस शहर में बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है गुजरात के राजकोट शहर में। विकल्प भी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने एथेनॉल उत्पादन को बढ़ावा देने हेतु कितने करोड़ रुपए की ब्याज सहायता योजना को मंजूरी दी है? तो कितने करोड़ रुपए की ब्याज सहायता कर रहा है एथेनॉल, जो एथेनॉल होता है, ईंधन के ऊपर का जो ऑयल होता है उसे एथेनॉल कहा जाता है, उसके उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए। तो 56 नंबर में आपका 4573 ये कहाँ पर है? ये आपका विकल्प डी में है, तो विकल्प डी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं 57 नंबर पर।
संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस वर्ष के अंत तक चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की योजना बनाई है? तो अमेरिका परमाणु रिएक्टर बना रहा है कहाँ पर? चंद्रमा पर। और ये कब तक बनाएगा यही बताना है। और ये बनाएगा आपका 2026 तक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में देश की पहली चालक रहित मेट्रो रेल का उद्घाटन किया? तो देश की पहली चालक रहित मेट्रो जो रेल है वो आपकी राजधानी दिल्ली में बनाई जाएगी। तो विकल्प बी इसका सही है, इसका उद्घाटन हो चुका है, सॉरी। आगे बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने लव जिहाद के खिलाफ सख्त कानून बनाने के लिए धर्म स्वतंत्रता विधेयक 2020 को मंजूरी दी है? तो ऐसा किसने किया है? ऐसा किया है आपके मध्य प्रदेश राज्य ने। पहला विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, करंट अफेयर्स का आखिरी प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति और भूमि संबंधी विवादों को रोकने हेतु एक विशेष अभियान वरासत की शुरुआत किया है? तो वरासत की शुरुआत कहाँ पर किया गया है? तो जिस राज्य में आप पेपर देने वाले हैं उसी में वरासत की शुरुआत किया गया है, यानी कि ये कहाँ पर है? ये आपके उत्तर प्रदेश में है। विकल्प डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। आगे हमारे 10 प्रश्न स्टैटिक जीके के हैं, चलिए फटाफट इसे देखते हैं। ग्रीन मफलर किस प्रदूषण से संबंधित है? तो ग्रीन मफलर का जो संबंध है वो ध्वनि प्रदूषण से है। आपका विकल्प बी यहाँ पर सही है। यमुना एक्सप्रेसवे किन के बीच में है? तो किन शहरों को यमुना एक्सप्रेसवे जोड़ता है? तो ये जोड़ता है आगरा और ग्रेटर नोएडा को। विकल्प बी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही। किस विश्व धरोहर स्थल को मुगलों का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो मुगलों का जो कब्रिस्तान कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? वो हुमायूं का मकबरा है। विकल्प सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। ज्ञानपीठ पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था? तो पहला जो ज्ञानपीठ पुरस्कार था वो कुरप्पू, कुरुप्पू जी को दिया गया था। ये कहाँ पर है? ये आपके विकल्प, अ, कहाँ पर है? ए में है। तो विकल्प शंकर कुरुप्पू, अ, पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया था? तो इस आयोग का गठन जो है किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A century is not enough, ये एक खिलाड़ी की आत्मकथा है और उस खिलाड़ी का क्या नाम है? तो उनका नाम है भैया सौरव गांगुली। ठीक है, पहला विकल्प आपका बिल्कुल सही। सबसे पहली महिला का नाम बताइए जिसने नोबेल पुरस्कार जीता था। तो नोबेल पुरस्कार सबसे पहले किसने जीता था महिलाओं में? तो 67 नंबर में जिनका जो नाम है वो मैरी कुरी है। ठीक है, विकल्प बी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। किस विश्व संस्था को विश्व बैंक के उदार ऋण खिड़की के रूप में जाना जाता है?
चलिए, इकोनॉमिक्स का बेहतरीन सा प्रश्न है 68 नंबर में आपका कौन सा सही रहेगा? आईडीए आपका कहाँ पर है? विकल्प डी में है, तो विकल्प डी आपका बिल्कुल सही है। भारतीय मुद्रा का जो नया प्रतीक है, चिन्ह है, उसे किसे किसने बनाया था? तो इसको जो डिजाइन किया था वो करने वाले हैं उदय कुमार। तो कहाँ उदय कुमार आपका पहला विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रिटोरिया किस देश की कार्यपालिका राजधानी है? तो इस देश में तीन राजधानियां हैं, जिसमें कार्यपालिका की जो राजधानी है वो प्रिटोरिया है। और ये बात हो रही है किस देश की? ये बात हो रही है दक्षिणी अफ्रीका की। तो विकल्प बी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। आगे हमारे दस प्रश्न हिंदी गद्यांश के हैं, तो इन दस प्रश्नों में बहुत ही आसान होते हैं, इसी गद्यांश से प्रश्नों को ढूंढना होता है, तो उसको आप लोग कर लेंगे। इसमें कुछ ज़्यादा समय खराब करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इन पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिलेगी। पीडीएफ डाउनलोड करके आ, सारी चीज़ों को आप कर सकते हैं। ये दस प्रश्न आपके फ्री में हैं, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। और आगे ये पैट पैट के आपको दस प्रश्न मिलेंगे। आपको पता होना चाहिए कि पैट के दस प्रश्न पहले से ही सॉल्व करा दिए गए हैं। पैट वाली वीडियो आप जाके देखा करिए, जो ग्राफ वाली वीडियो होती है ना भैया, उसे देखा करिए, वहाँ पर ये दस प्रश्न आपको पहले से ही सॉल्व करा दिए गए हैं। इसी प्रकार हमारे जो तालिका है, तालिका के जो दस प्रश्न हैं वो भी आपको सॉल्व करा दिया गया है। तो ग्राफ का और तालिका का जो अलग से वीडियो आता है उसको देखा करिए, उस वीडियो में हम लोग इन्हीं सारे प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो इस प्रकार से हम लोगों ने जो अरविंद पब्लिकेशन था उसका टोटल पंद्रह प्रैक्टिस सेट ख़त्म कर लिया है। और आपके ग्राफ भी, तालिका भी, अंकगणित और रीजनिंग ये भी आपको अलग-अलग वीडियो में पूरे करा दिए गए हैं। तो इस प्रकार टोटल पंद्रह प्रैक्टिस सेट हम लोग अरविंद पब्लिकेशन के ख़त्म कर चुके हैं। इसके बाद हम लोग एग्ज़ाम कार्ड की बुक स्टार्ट करेंगे। जो आपका अग्रवाल पब्लिकेशन की एग्ज़ाम कार्ड की बुक आती है उसको हम लोग स्टार्ट करेंगे। उसमें टोटल बीस प्रैक्टिस सेट हैं। तो अगले जो आपको प्रैक्टिस सेट मिलेगा वो अग्रवाल पब्लिकेशन की एग्ज़ाम कार्ड की बुक से मिलेगा, ठीक ना भैया। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण सूचना आप सभी लोगों के लिए है कि आप सभी लोगों के लिए मात्र सौ रुपये में, मात्र सौ रुपये में आपको दो सौ से भी अधिक प्रैक्टिस सेट उपलब्ध कराए जा रहे हैं। मार्केट से यदि आप कोई प्रैक्टिस सेट खरीदते हैं तो ऐसी कंडीशन में उनकी कीमत एक सौ बीस रुपये, डेढ़ सौ रुपया होती है। अगर दस प्रैक्टिस सेट खरीदे जाएंगे तो आपका हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार रुपया खर्चा हो जाएगा। तो आपको मार्केट से एक भी प्रैक्टिस सेट खरीदने की आवश्यकता नहीं है। आपको क्या करना है कि वो सारे प्रैक्टिस सेट आपको उपलब्ध करा दिए जाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, वहाँ पर सारी सूचनाएँ हैं। अथवा अगर आप ऐसा ना करना चाहें तो छियानवे सोलह उनतालीस और फिर पचास और ये लास्ट में चौदह, छियानवे सोलह उनतालीस पचास चौदह, इस नंबर पर WhatsApp करके आप जानकारी ले सकते हैं। सौ रुपया बहुत ही समझ लीजिए आपको फ्री में दिया जा रहा है। सौ रुपया कुछ भी नहीं होता, फ्री में दो सौ प्रैक्टिस सेट आपको लगभग दिया जा रहा है।
इस प्रैक्टिस सेट को अगर बाजार से खरीदने जाएंगे तो कम से कम डेढ़ दो हज़ार रुपये आपको खर्च करना पड़ेगा, ठीक ना भैया। तो चलिए इन्हीं सब जानकारियों के साथ हम लोग इस प्रैक्टिस सेट को विराम देते हैं और मिलते हैं अपने अगले प्रैक्टिस सेट।